तुई हमारे बीच में से ते हैothe जिनको इंविटेशन मिला और उनकी मुस्कान बहुत कुछ बता रही है कि वो इसके साक्षी बनने जारा है अमीजी कैसा लग रहा है हम सब बीच में से आप को इंविटेशन मिला है आप उस बल के गवाब बनने जारा जी सपना ये भगवान रामलला का पासपोर्ट है और जिसको मैं सिर माथे पे लगाता हूँ और आज ये पल विटनेस करने का एक मौका मिलेगा इतिहासिक पल है और न्यूज एटीन की टीम बाहर नहीं अंदर भी होगी मेरे साथ रूपिका होगी हमारे ग्रूप के रिटर का इंतजार और उतके बाद रामलला आज विराजमान हो रहे हैं और लोगों का हजूम बता रहा है अयोध्या नगरी के आम लोग जो है वो सड़कों पे उतर आए हैं रामलला का प्वागत करने के लिए हाँ वी वी आई पी यो का आप देखिए अभी अनिल कुमले से मेरी संबोधित करा और कई सादू संता है हुए हैं अखारा परिशत के अध्यक्षा है हुए हैं और गजब का उत्सा है मुझे नहीं लगता कि इस तरह का उत्सा मैंने कभी देखा है मैं कई बार कह चुका हूँ कि एक दिवाली तो हर साल आती है लेकिन ये दिवाली तो साड़ जबने कैसे लोगों में आस्ता है किसे बेघसे हैं अधर जूरी देखा तो एक पल में तो मेरे आंकों में यसे और मन करा की भिल्कुल जिसे कहते हैं कि इस धर्ति को नमन करें जहां पर राम लला विराजिवान होने जा रहा है एक अजबुत मौका है शबदों में बैया इ व्याइप वνने बड़े व्याइप व्याइप लाइनव में लगी यह सथ की बस जा रही है आप दिय advisor और गिंद व्या teu अब आफ यह इतने सारे व्याइप हैं अभी मैं देख रहा था बॉलीवूट के जो अंपाम खेर से मेरी मुला& का अनुपम घेर मेरे साथ breakfast भी बैटे और हम लंबी चर्चा कर रहे थे और मैं तो कहते हैं ना एक माननेता है कि हनुमान गड़ी जाने के बाद ही राम मंदिर जाना चाहिए तो अनुपम घेर भी हनुमान गड़ी गए मैं भी गए रिशब शेटी आए हुए है आपर तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ वॉलिवूड के स्टार्च आए हुए है साउथ के स्टार्च आए हुए अद्बुद मौका है जो व्यूवर्ज इस समय न्यूज एटीन देख रहे हैं न्यूज एटीन देखते रहे हैं कोकि हमारी ग्राउन टीम मंदिर के प्रांगर में भी आपको तस्विरें दिखा रहा हूँ राम पत की तस्विरें देखे एक बार फिर मैं आपको देख रहा हूँ वी वी आई पी मूव्मेंट किस तरह से हो रहा है गाडियों का काफिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है चुकि 8000 लोगो निमंत्रित किया गया है इसलिए जो अपने वहन में आ रहे हैं उनको पास दिया गया है जिनके पास वहन नहीं उनको देखे इसी तरह की बसों में सजा करके आयोध्या विकास प्राधिकरन की तरफ से उनको ले जाय जा रहा है लेकि लगातार देखे पुलिस कर्मी और जो इन्वाइटी है वो सभी लोग लग अतार आयोध्या धाम की तरफ पहुच रहे हैं और अब से कुछ घंटे बाद प्रावन प्रतिष्ठा का जो कारक्रम है उसके साक्षी बनना चाहते हैं इस बीच सुरक्षा की भी में लगातार आपको अपडेट दे रहा हूं रैपिट एक्षन फोर्स के जमान भी लगा द झाल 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 झाल